दोस्तों अगर आप अपने दुश्मनों से हो रहे हैं परेशान तो इस दिवाली करें एक प्रचंड वशी करण जिससे आपके दुश्मन आपके दोस्त बन जाएंगे अगर आप किसी को अपने वश में करना चाहते हैं चाहे वो आपका दुश्मन हूँ या दोस्त चाहे आपका पुराना प्रेमी हो या फिर आपका रूठा हुआ प्यार हो किसी को भी अपना बनाने के लिए आप कर सकते हैं दिवाली की रात ये प्रचंड वशी करन तो दोस्तों इसे कैसे करना है वो जानने के लिए हमारे इस वीडियो को ध्यान से देखें और मैं आपको बताने जा रही हूँ कि इस उपाय को करने के लिए आपको बहुत सारी चीजों की जरूरत नहीं है बस आपको दिवाली की रात बारा बजे से एक बजे के बीच में इस उपाय को करना है तो आपको एक काजल बनाना होगा जिसे की वशी करन काजल कहा जाता है और इस काजल को लगा कर आप जब भी किसी के सामने जाएंगे तो वो आपके वश में हो जाएगा सबसे पहली चीज तो यह है दोस्तों की से बनाने का तरीका यह है कि आपको एक दीपक जलाना है दीपक के अंदर आपको डालना है तिल का तेल और तिल के तेल में आपको डाल देनी है आठ लॉंग लॉंग डालने के बाद आपको क्या करना है कि उसमें थोड़ा सा डालना है लाल कुम-कुम और उसके बाद रात भर इतना तेल डाल देना है कि वो दीपक रात भर जलता रहे और फिर दीपक के उपर आपको एक प्लेट रख देनी है जो की स्टील की प्लेट हो सकती है या फिर आप कोई भी लोहे की प्लेट रख सकते हैं जो पूजा वगे के उस प्लेट में इकठी होती जाएगी अगली सुबह जब आप उठेंगे जब प्लेट में पूरा काजल इकठा हो चुका होगा तब आपको उसमें एक बूंद देसी घी डालना है गाय का घी और उसके बाद उस काजल को इकठा कर लेना है छोटे बरतन में दोस्तों इस पारे दुश्मन बन जाते हैं ओफिस में या जहां पर वो काम करते हैं जहां पर रहते हैं वहां पर उनके दुश्मन होते हैं जिसकी वज़े से उनके काम में उनकी कुछ भी प्रगती नहीं हो पाती उनका काम करने में मन नहीं लगता है तो अगर आप इस काजल का इस्तमा और दोस्तों ये काजल पूरे साल आपकी मदद करेगा आपके दुश्मनों को आपसे दूर रखेगा इस तरह से आप अपनी जिन्दगी में जितने भी दुश्मन हैं उन्हें दूर कर सकते हैं तो दोस्तों इस दिवाली की रात ये काजल जरूर बनाएं और ये प्रचंड व हमारा नमबर आपको वीडियो की स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा दोस्तों उस नमबर पर कॉल करके आप हमसे बात कर सकते हैं दोस्तों हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में बहुत सारे लोग अपना नमबर लिख देते हैं इस बात से आप सावधान रहें कि उन लोग को बिलकुल भी call ना करें क्योंकि वो fraud लोग होते हैं उनके number पे call करके आपको कोई भी help नहीं मिलेगी कोई भी फायदा नहीं होगा बलकि नुकसान ही होगा तो उन numbers पे कभी भी call ना करें तो आपने हमारा वीडियो देखा उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में